Hello everyone, welcome to Easy Way Commerce Classes. मैं हूं तबिता और गाइस आज के इस वीडियो में हम अपने cuet की प्रिपरेशन को आगे बढ़ाएंगे और आज के इस वीडियो में हम लोग लॉजिकल एंड रीजनिंग टॉपिक को कवर करेंगे। अकेले लॉजिकल एंड रीजनिंग में बहुत सारे टॉपिक आते हैं गाइस, तो आपको सीखना ज़रूरी है। डोमेन सब्जेक्ट तो आपको आना चाहिए, लेकिन उसके साथ ये आने भी ज़रूरी है क्योंकि ये स्कोरिंग है, नॉलेज पर आपके डिपेंड करते हैं। एक बार प्रैक्टिस करना मांगता है इन चीज़ों में, उसके बाद आप खुद ब खुद इन सारी चीज़ों को सीख जाओगे। तो मेरे साथ अब स्टार्ट करते हैं हम लोग लॉजिकल एंड रीजनिंग के different different topic, one by one videos आएंगे। तो अब स्टार्ट करते हैं। सो गाइस, सबसे पहले हम लोग स्टार्ट करते हैं लॉजिकल एंड एनालिटिकल टॉपिक, और इसके अंदर ना काफ़ी सारे टॉपिक हैं। जैसे कि अभी मैं आपके सामने जो कराने वाली हूँ वो है एनालॉजी, ठीक है, जिसमें बेसिकली हम लोगों को रिलेशन फाइंड आउट करना होता है। तो इसके कुछ क्वेश्चंस की प्रैक्टिस करते हैं हम लोग, ठीक है। अब मेन है इसमें कि किसी ना किसी का रिलेशन है जो आपको एक एग्जाम्पल गिवन होगा और दूसरा आपको खुद से फाइंड आउट करना होगा। जैसे नंबर वन हम लोगों को गिवन है कोर्ट। कोर्ट से हमें अगर जस्टिस मिलता है तो स्कूल से हमें क्या मिलता है? देखो, कोर्ट से जस्टिस तो स्कूल से टीचर, स्टूडेंट, एजुकेशन, प्रिंसिपल। हालांकि सारे के सारे हमारे स्कूल से रिलेटेड है, बट स्कूल से हमें मिलता क्या है? एजुकेशन मिलता है। तो यहाँ पे आंसर क्या होगा गाइस? एजुकेशन होगा इसका आंसर। अगर ये क्वेश्चन कुछ इस तरीके से गिवन होता कि भाई कोर्ट में हमारे जजेस होते हैं या लॉयर होते हैं, तो हम बोल सकते थे कि स्कूल में हमारे टीचर होते हैं, स्टूडेंट होते हैं या प्रिंसिपल होते हैं। बट यहाँ पे बात जो करी जा रही है वो हो रही है कि मिलता क्या है। तो कोर्ट से हमें न्याय मिलता है, तो स्कूल से हमें शिक्षा मिलती है। इसी तरीके से गाइस दूसरे का हम पहले रिलेशन देखते हैं, हॉट ओवन, यानी कि गर्म होता है खाना ओवन में, तो कोल्ड होता है कहाँ? आइसक्रीम, एसी, स्नो, रेफ्रिजरेटर। तो आप आसानी से बता सकते हो इसका आंसर क्या है, रेफ्रिजरेटर, यानी कि हमारा फ्रिज। इसके बाद है नेक्स्ट न्यूज़पेपर एडिटर। देखो न्यूज़पेपर एडिटर बनाता है, सारा कुछ उसके हिसाब से होता है। तो film actor, producer, director, story writer. तो प्रोड्यूसर तो देखो पैसा लगा के हो जाता है, लेकिन डायरेक्टर है जो पूरी फिल्म को बनाता है। तो यहाँ पर जो आंसर होगा वो होगा डायरेक्टर। इसके बाद है कॉबलर शू, यानी कि कॉबलर बोले तो मोची, जूते बनाता है। तो कारपेंटर क्या बनाता है बता सकते हो आप आसानी से। वुड, फर्नीचर, ये क्या है, आयरन एंड देन गोल्ड, ठीक है, थोड़ा सा आयरन था, गोल्ड था, तो हमारा कारपेंटर बनाता है गाइस फर्नीचर। इसके बाद है डॉग बिच, यानी कि डॉग का जो फीमेल होती है उसे हम क्या कहते हैं, बिच कहते हैं। तो हॉर्स की क्या कहते हैं, मेयर कहते हैं। क्या कहते हैं, मेयर कहते हैं। तो और बाकी हमें देखने की नीड ही नहीं है जब हमें पता चल गया। इसके बाद है कैलेंडर में डेट्स आती हैं, तो डिक्शनरी में क्या होते हैं? लैंग्वेज, सेंटेंसेस, वर्ड्स, वोकैबुलरी। तो देखो आपके डिक्शनरी में होते हैं गाइस वर्ड्स, वर्ड्स के आगे एक्सप्लेनेशन होती है, वोकैबुलरी होती है, बट डिक्शनरी में क्या होते हैं? वर्ड्स होते हैं। क्लॉक टाइम यानी कि घड़ी समय देखने के काम आती है। तो थर्मामीटर किस लिए काम आता है? टेम्परेचर, स्पीड, लेंथ या ह्यूमिडिटी। तो थर्मामीटर टेम्परेचर देखने के काम आता है। अब गाइस जो आगे के एट नाइन टेन है ये आप मुझे बताओगे। रुपी अगर इंडिया का है तो येन किस कंट्री का है? पाकिस्तान का, जापान का, बांग्लादेश का या नेपाल का? तो कमेंट में आपको आंसर देना है। इनमें से आपको पर्टिकुलर वर्ड लिखना है, आप एबीसी मत लिखना, आपको वर्ड बताना है। लाइक आपको येन जैसे कि अगर पाकिस्तान का लग रहा है तो आप पाकिस्तान ए एट का ए पाकिस्तान ऐसे करके लिखना, ठीक है। हालांकि पाकिस्तान का नहीं है, इतना बता देती हूँ। इसके बाद है गाइस प्लो फार्मर करता है, तो गन कौन चलाता है? Soldier, surgeon, tailor and carpenter. तो ये भी बहुत आसान सा है, गन किसके पास होती है? अगर वैक्स कैंडल, वैक्स की कैंडल बनती है तो पल्प किस चीज़ से बनता है? फ्रूट से, सैंड से, पेपर से या फिर ट्रांसपोर्ट से? तो ये भी बहुत आसान सा है। तो आई होप आप एट नाइन टेन तो अभी ही कर दोगे। अब इसके बाद हम सेकेंड पॉइंट पे, मतलब यानी कि अपने सेकेंड टॉपिक पर बढ़ते हैं। सेकेंड टॉपिक है ये है क्लासिफिकेशन, यानी कि आपस में ये जो चीज़ें हैं तीन इंटर रिलेटेड है और आपको चौथी चीज़ क्लासीफाई करनी है, ऑड वन आउट करना है और बाहर निकालनी है। तो जैसे इसमें पहला हमें दे रखा है पेन, पेंसिल, बॉल पेन और इरेजर। तो यानी कि अगर आप देखोगे पेन भी लिखने के काम आता है, पेंसिल भी, बॉल पेन भी, लेकिन इरेजर मिटाने के काम आती है। तो हमारा इसमें ऑड वन आउट क्या होगा, जो इस ग्रुप से मिलता हुआ नहीं है, दैट इज इरेजर। इसके बाद है कैरेट, टोमेटो, जिंजर, पोटैटो। देखो है तो सारी की सारी सब्जियां, बट कैरेट या जिंजर और पोटैटो अगर हम देखें ये ना ज़मीन के अंदर उगती हैं, बट टोमेटो जो है वो ज़मीन के ऊपर उगता है, यानी कि वो ज़मीन के अंदर उगाया नहीं जाता बल्कि ऊपर पौधे पर लगते हैं, तो टोमेटो होगा। इसके बाद है गाइस दिल्ली, लखनऊ, हैदराबाद, जयपुर। तो देखो दिल्ली तो भारत की राजधानी है, राइट, लेकिन लखनऊ यूपी का है, जयपुर भी है राजस्थान का, हैदराबाद भी है। तो इसमें से अगर ऑड वन आउट हमें निकालना हो तो क्या होगा? दिल्ली, क्योंकि दिल्ली एक स्टेट है बट उसके अंदर हमें बताना था, तो वो चीज़ नहीं गिवन थी। तो यहाँ पे ऑड वन आउट क्या होगा? दिल्ली होगा, क्योंकि वो स्टेट कैपिटल नहीं है, बाकी सारी स्टेट कैपिटल है। इसके बाद फोर्थ है guys Asia, Europe, Australia, India. तो देखो इंडिया भी एक कंट्री है, ऑस्ट्रेलिया भी एक कंट्री है, बल्कि एशिया और यूरोप जो हैं ये महाद्वीप है जिसे हम कॉन्टिनेंट्स कहते हैं, राइट।
लेकिन कॉन्टिनेंट में ऑस्ट्रेलिया भी आता है, तो एशिया भी कॉन्टिनेंट हुआ, यूरोप भी हुआ और ऑस्ट्रेलिया भी हुआ, बल्कि इंडिया एक कंट्री है, तो यहाँ पर हम इंडिया को ऑड वन आउट कर देंगे। फिर उसके बाद है ईयर, आई, नोज, थ्रॉट। तो गाइस देखो, ईयर, कान, आँख और नाक हमारे सेंस ऑफ ऑर्गन में आता है, जबकि थ्रॉट जो है हमारा गला, वो सेंस ऑफ ऑर्गन में नहीं आता। तो अगर हमें यहाँ पे बाहर करना होगा तो थ्रॉट को करें। उसके बाद है guys mother, father, sister, friend. तो मदर, फादर, सिस्टर तीनों ब्लड रिलेशन है, बट फ्रेंड नहीं है, तो यहाँ पे फ्रेंड होगा। हिमाचल प्रदेश, पंजाब, हरियाणा एंड चंडीगढ़। तो देखो हिमाचल प्रदेश भी एक स्टेट है, पंजाब भी है, हरियाणा भी है, बट चंडीगढ़ नहीं है। तो चंडीगढ़ कोई स्टेट नहीं है, बल्कि पंजाब के अंदर की राजधानी है उसकी। अब उसके बाद है गाइस एट नाइन टेन, जो कि आपको करके बताना है। हिंदी, इंग्लिश, संस्कृत, मैथमेटिक्स। तो यहाँ पर आप बहुत आसानी से बता सकते हो कि कौन सा ऑड वन आउट है। Rose, lotus, marigold and lily. तो ये भी आप बताओ कि भाई इनमें से कौन सा ऑड वन आउट होगा। Then pistol, sword, gun, rifle. Sword guys तलवार को बोलते हैं, ठीक है। पिस्टल आपको पता है, गन पता है, राइफल भी पता है। तो इसमें से भी ऑड वन बताना क्या है। तो ये प्रैक्टिस आपको करनी है और इसके बाद नेक्स्ट वीडियो में नए क्वेश्चंस के साथ, नए टॉपिक के साथ मिलूंगी। बाय बाय तब तक। और आंसर येस आपको वर्ड ज़रूर लिखने हैं ताकि मैं सही गलत चेक कर सकूँ। नेक्स्ट वीडियो में मिलते हैं गाइस, तब तक अगर वीडियो समझ आई है, पसंद आई है तो लाइक करे बिना बिल्कुल मत जाना।